Hello friends, स्वागत है आपका मेरे चैनल literary mind में। आज का जो टॉपिक है हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में beloved के बारे में। एक नोवेल है जो कि Toni Morrison के द्वारा लिखी गई है एंड ये जो नोवेल है प्रेस्क्राइब्ड है as a syllabus for English honours students third semester second year. इससे पहले मैं बता दूं, अगर आप नए हो मेरे चैनल पे तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें इसके साथ ही साथ, क्योंकि जो ये चैनल है english honors से रिलेटेड जितने भी नॉवेल्स हैं उन सब की समरी डालता रहता है, प्लस उनसे रिलेटेड कॉन्टेक्स्ट वाइज क्वेश्चंस वगैरह और इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस भी डालता रहता है। तो बेसिकली ये जो चैनल है आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। तो forget not to subscribe this channel and अगर ये वीडियो अच्छी लगी तो at the end of video आप लाइक कर देना, अपने फ्रेंड्स के बीच में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना और सब्सक्राइब भी कर दो इस चैनल को आप। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए डायरेक्टली हम अपने काम पे आ जाते हैं, जो कि है हमारा डिलीवर करना समरी इसके बारे में। तो कुछ मेजर कैरेक्टर्स हैं, बट उससे पहले थोड़ा बहुत हमें पीछे का भी कॉन्टेक्स्ट पता होना चाहिए। अमेरिका में जो था उस टाइम पे स्लेव्स को लाया गया था खरीद के अफ्रीका से, और उन्हें वहाँ पे बहुत ही गंदी तरीके से पेश किया जाता था। उनको एज अ ह्यूमन नहीं समझा जाता था, उनको ये लगता था कि हमने इनको ख़रीदा है, तो उनको जानवरों की तरह ट्रीट किया जाता था। तो इसी चीज़ को Toni Morrison ने एक बहुत ही अच्छे फॉर्म में शो करने की कोशिश करी है अपनी इस नॉवल में through the help of a mother, जिसका नाम है सिथी। और इसके बारे में हम पढ़ेंगे, बट थोड़ा सा पीछे और जान लेते हैं। तो उस टाइम पे ऐसे जो स्लेव्स थे उनको जो काफ़ी टॉर्चर किया जाता था उनके साथ, और आफ्टर that civil war हुआ अमेरिका में। आफ्टर that slaves को भी, या फिर कह सकते हैं जो ब्लैक अफ्रीकन से अफ्रीका से जो लाए गए थे लोग, उन्हीं को स्लेव्स बनाया गया था, वैसे भी बता दूं मैं। तो बेसिकली उनको भी एक आइडेंटिटी दी गई है इसमें अमेरिका में। After getting freedom from Europeans, मतलब ब्रिटिशर से फ्री कह सकते हैं आज़ादी पाने के बाद भी जो अमेरिका में करीब बहुत दिनों, मतलब बहुत सालों बाद जो ये थे स्लेव्स थे, या कह सकते हैं ब्लैक अफ्रीकन थे, इनको अपनी आइडेंटिटी मिली। सिविल वॉर हुआ। तो आप देख सकते हो कि जो अमेरिका की जो हिस्ट्री है वो काफ़ी ड्रेडफुल रही। अगर कोई भी अमेरिकन था, ब्लैक अमेरिकन कह सकते हो आप, तो उसके लिए काफ़ी ड्रेडफुल सिचुएशन थी इस टाइम पे अमेरिका में रहना, ठीक है। तो इसी चीज़ को शो किया गया है Toni Morrison के द्वारा in the form of a novel Beloved. तो आप देख सकते हो कि एक मेजर कैरेक्टर है हमारे पास Sethe, Beloved, Poldy, Baby Suggs, Denver. तो जो कैरेक्टर्स हैं उसमें से मेन है फिलहाल अभी सेथी। सेथी के चार बच्चे होते हैं, एक बड़ी बेटी, दो बेटे और एक छोटी बेटी। तो ये बड़ी बेटी को इसलिए मार देती है ताकि जो इसने स्लेवरी में फेस किया है ये इसकी बेटी को ना फेस करना पड़े। ऐसा क्या सिचुएशन होता है कि इसे मारना पड़ता है, ये हम इसके बारे में बाद में पढ़ेंगे जब समरी डिलीवर करेंगे, थोड़ा सा ऐसे जान लेते हैं। तो जिस बेटी को ये मारती है बड़ी वाली को, वो एक्चुअली घोस्ट बन जाती है और वो beloved एज अ beloved आती है फिर से स्टोरी में एंट्री लेती है मरने के बाद, तो घोस्ट बन जाती है वैसे तो उस टाइम पे। तो ये कह सकते हो आप घोस्ट है। और ये जो है पुरानी यादें ताज़ा करती है सती की कि किस टाइप से क्यों मारा इसने। और ये कह सकते हो कि बदला लेने भी आती है सती से कि तुमसे लड़ा नहीं गया उनसे, इन the form कह सकते हो आप कि तुमसे लड़ा नहीं गया उन लोगों से कि तुमने अपनी ही बेटी को मार डाला। मतलब एक मदरहुड पे क्वेश्चन उठता है सती पे। वैसे इसी की बेटी होती है beloved, जो कि घोस्ट बन के एंट्री लेती है स्टोरी में। आगे पढ़ते हैं पोल्डी के बारे में। तो पोल्डी जो होता है, कह सकते हो सती के साथ ही जब ये रहते थे स्लेव, जहाँ पे ये स्लेवरी का काम करते थे जो इनके मास्टर थे, तो उनके साथ ये पोल्डी भी रहता था। और पोल्डी ये चाहता था कि जो सेथी है, उस टाइम की बात है जब ये एक साथ रहते थे तो उस टाइम की बात है, तो पोल्डी चाहता था कि सेथी उससे शादी कर ले, बट सेथी ने हेले के साथ शादी कर ली थी। तो पोल्डी कह सकते हो एक फ्रेंड है फिलहाल। तो बाद में इसको प्यार हो जाता है सती से, एंड केयर टेकर ये सोचता है कि एज अ केयर टेकर मैं एक्ट करूं सती के लिए, ठीक है। आगे हम पढ़ते हैं बेबी सग्स के बारे में। तो बेबी सग्स सती की सास है, यानी कि हेले की मॉम, क्योंकि सती की जो शादी हुई थी हेले से हुई थी, जो कि एक ब्लैक अफ्रीकन था, और इस हेले की माँ थी ये बेबी सग्स। हेले ने वैसे तो ये भी एक स्लेव थी, बट स्लेव तो ये भी था, बट इसने क्या करा था, अपनी मम्मी की जो स्लेवरी है, मतलब जो ये स्लेव थी, उसने इसको फ्री कर दिया था। कह सकते हो आप कि इसने अपनी कुछ पेमेंट की होगी ताकि इसकी मम्मी जो है स्लेवरी से फ्री हो जाए। तो ये था कि बेबी सग्स फ्री हो गई थी स्लेवरी से, और बाकी ये अभी फिलहाल तो स्लेव्स बने हुए थे ये सारे, इनको छोड़ के ये तो बेटी थी वो beloved, है ना। डेनवर थी सथी की छोटी वाली बेटी, जो सबसे छोटी बेटी थी। और स्कूल टीचर ऐसा कह सकते हो विलन है इस स्टोरी का, ठीक है, जिसने सथी के साथ बहुत ही बुरा किया कह सकते हो। तो ये मेजर कैरेक्टर्स थे। माइनर कैरेक्टर्स हैं कुछ, पोली, एमआई, डेनवर, ये सब कुछ ज़्यादा जानने की जरूरत नहीं है इनके बारे में। Nephews of school teacher, Edwin Baldwin, Miss Baldwin, Nan और पाइक, लेडी जोन्स, नेल्सन, ये इनके बारे में ज़्यादा जानने की जरूरत नहीं है, आगे अगर आएगा तो हम बताते रहेंगे। तो अगर बेसिक सी बात है कि अगर हम समरी डिलीवर करने लगे इसकी, तो ये जो सथी थी, ये अदर और भी कुछ जो स्लेव्स थे ये काम किया करते थे एक प्लांटेशन में, और इनको जो मास्टर थे जिन्होंने इनको खरीद रखा था इन स्लेव्स को, यहाँ से स्टार्ट होती है समरी। वैसे तो जो स्टोरी है वो फ्रेगमेंट्स में है, अगर आप बुक पढ़ोगे तो फ्रेगमेंट्स में है कि जो सैथी है अभी फिलहाल प्रेजेंट में है, फिर अपने पास्ट की चीज़ों को याद करती है। लेकिन मैं आप ज़्यादा कंफ्यूज ना करते हुए डायरेक्टली जो स्टोरी है वो बता देता हूँ। जो सैथी थी, अब सैथी के फिलहाल अभी तो 3 बच्चे थे। वैसे तो स्टार्टिंग से अगर बताएं तो ये जो सैथी थी ये स्वीट होम में काम किया करते थे ये एज अ स्लेव। उस टाइम पे ये सारे स्लेव थे, Sethe, Haley, Sixo, Paul D, Paul F, Paul A, ये सारे स्लेव थे उस टाइम पे। और जो इनके मास्टर थे मिस्टर गार्नर और मिसेस गार्नर। तो मिस्टर गार्नर जो स्लेव्स के मालिक थे, उनको ना स्लेव्स की तरह नहीं ट्रीट किया करते थे, बल्कि एक ह्यूमन की तरह ट्रीट किया करते थे। बट उनकी मौत के बाद जो स्लेव्स का था वो बुरा हाल हुआ कि इस स्टोरी में बताया गया है कि कितना खराब कंडीशन कर दिया गया। तो जो ये स्कूल टीचर था, ये ब्रदर इन लॉ था मिस्टर गार्नर के। तो आफ्टर that उनकी मौत के बाद इसके ऊपर जिम्मेवारी आ गई कि जो प्लांटेशन है स्वीट होम की तो तुम्हें संभालना है। तो इन्होंने ना बिल्कुल भी स्लेव्स को स्लेव्स की तरह, मतलब ह्यूमन की तरह नहीं ट्रीट किया, इन्होंने उनको जानवर की तरह समझा एंड इनकी कंडीशन कर दी खराब। किसी को तो जला दिया गया, पोल एफ या पोल ए को में भी ऐसा ही कुछ था कि उनको जला दिया गया, मतलब काफ़ी टॉर्चर हुए उनके ऊपर। इन्होंने जब देखा कि सैथी वगैरह जितने भी स्लेव्स थे, इन्होंने देखा कि जो स्कूल टीचर है बहुत ही गंदी तरीके से पेश आ रहा है उनके साथ, तो इन्होंने भागने की कोशिश करी स्वीट होम से, वो भाग भी जाते हैं। तो सैथी क्या करती है, अपने 3 बच्चों को तो वैसे पहले भगा देती है, फिर सोचती है कि मैं भागूंगी। उस टाइम पे ये प्रेग्नेंट होती है सैथी, और हेले से वैसे शादी हो गई होती है इसकी, और बेबी शख्स आज़ाद हो गई होती है उस टाइम पे। मतलब बेबी शख्स की जो स्लेवरी, मतलब बेबी शख्स को आज़ाद कर देता है हेले अपने पैसे के दम पे कह सकते हो, या फिर जो भी था, इसको आज़ाद करवा देता है पहले। अब ये क्या है कि इसलिए वहाँ से भाग गए होते हैं, जितने भी स्लेव थे वहाँ से भागे होते हैं। तो हेले भी भगाने में मदद करता है अपने 3 बच्चों को और खुद भी भाग जाता है उस टाइम पे, लेकिन सैथी रह जाती है। तो हेले क्या करता है, वहाँ पे रुकता है एंड देखता है कि जैसे ही भागता है तो ये देखता है कि जो सैथी है वो पकड़ी गई है, स्कूल टीचर और कुछ अदर जो पकड़ने वाले थे स्लेव कैचर, उनके द्वारा सैथी पकड़ी गई है। आफ्टर that जो ये थे स्कूल टीचर था, इसके 2 नेफ्यूज थे। 2 नेफ्यूज क्या करते हैं, बहुत ही बुरी तरीके से पेश आते हैं सैथी के साथ। उसका जो ब्रेस्ट का मिल्क होता है ये दोनों पी लेते हैं, जितने भी इसके जो दोनों नेफ्यूज होते हैं उसका मिल्क पी लेते हैं। तो सैथी को ये बात बहुत ही बुरी लगती है। इससे बढ़िया तो इसे ये लगता है कि मिल्क तो पी लेते हैं उसके ब्रेस्ट का, आफ्टर that उसे पीटते भी हैं बहुत ज़्यादा। उसके जो पीछे है बैक पे मे बी मारा जाता है विप से, तो उसके बाद निशान पड़ जाता है एक ट्री का। तो अभी भी उस सैथी के उसमें कमर में जो है ये निशान पाए गए, बैक में ये निशान पाए गए, जो कि ये शो करता है, वो जो निशान है एक्चुअली शो क्या कर रहा है, वो ये शो कर रहा है कि मतलब किस टाइप से टॉर्चर किया जाता था स्लेव्स के ऊपर, उन चीज़ों को याद दिलाती रहती है जो ये साइन बन चुका है उसके बैक पे मार्क के कारण। तो ये चीज़ें सैथी को याद दिलाती रहती है। तो अभी क्या है कि ये भाग गई और सैथी पकड़ी गई। अब हेले को ना ये देखा नहीं गया कि उसके सामने उसकी जो वाइफ है उसका ब्रेस्ट का मिल्क पी लिया गया नेफ्यूज के द्वारा, उसे मारा गया। तो ये हेले बर्दाश्त नहीं कर पाता और वो पागल हो जाता है। सैथी को ये बहुत बुरी बात लगती है, उसे तो ये लगता है कि इससे बढ़िया तो मार है, लेकिन जो इन्होंने मेरे ब्रेस्ट का मिल्क पिया है वो बहुत ही बहुत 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 बुरा किया है मेरे साथ। इवन उससे तो बढ़िया ये था कि मैं मार खा लेती, या मार जो पड़ी है मेरे को वो इससे बेटर था, ठीक है। तो ये उन्हें लगता है, मतलब सैथी को लगता है। तो आफ्टर that वो वहाँ से भाग तो जाते हैं, सैथी पकड़ी गई होती है। तो अब जैसे तैसे करके जो सैथी है वैसे तो भागे होते हैं, लेकिन ये जैसे तैसे सैथी जैसे पकड़ी गई उसके बाद क्या करती है, सैथी जैसे तैसे भागने की कोशिश करती है, और जैसे वो भागती है तो उसका जो वाटर होता है वो ब्रेक हो जाता है। मतलब जो प्रेग्नेंट तो थी, अब प्रेग्नेंट होने के कारण जो है जो इसका वाटर होता है वो ब्रेक हो जाता है, मतलब बेबी होने वाला होता है, मतलब डिलीवरी होने वाली होती है। तो उस टाइम पे इसको बहुत ही ज़्यादा पेन भी हो रहा होता है, मार भी पड़ी है इसको इतनी बुरी वाली। तो जो एमआई डेनवर होती है, एक लेडी है एमआई डेनवर, इसकी हेल्प करती है उस बेबी को डिलीवर करने के लिए, और फाइनली इसे सेफ जगह पहुंचा देती है, ठीक है। तो जो एमआई डेनवर है उसको ये बताती नहीं है सती कि उसकी रियल आइडेंटिटी क्या है, कि वो एक स्लेव है, वो बताती नहीं है। नहीं तो ये जो एमआई डेनवर है उसे भी पकड़ा सकती थी, मतलब बता के पकड़ा सकती थी कि ये भागी हुई स्लेव है। और एक लॉ था, ये आप नोट कर लो, फ्यूगिटिव स्लेव लॉ कह सकते हो, या फ्यूगिटिव एक्ट ऑफ 2000 कुछ था, I think that इसी में है। चलो मैं ये रहा friends, fugitive slave act of 1850। इस एक्ट के तहत ये था कि आप किसी भी पकड़े हुए मतलब भागे हुए स्लेव को दोबारा से पकड़ के अपने कब्जे में कर सकते हो अगर वो आपका स्लेव था तो। तो काफ़ी ऐसे कुछ नियम थे जो कि स्लेव्स के लिए या स्लेवरी को बढ़ावा दे रहे थे, आप कह सकते हो। तो अब ये जो थी सथी, वो वहाँ से तो भाग तो निकलती है। आफ्टर that इसका जो बेबी होता है वो डिलीवर हो जाता है। तो ये एमआई डेनवर जो होती है वो कहती है कि इस बेबी का क्या नाम रखना है। तो सथी कहती है कि तुम्हारे ऑनर में मैं इस बेबी का नाम तुम्हारे लास्ट नेम से रख लूँगी, जो कि डेनवर होता है। एमआई डेनवर था इसका नाम उस लेडी का, तो वो उसका नाम रख लेती है उस बेटी का अपने एमआई डेनवर। तो इसके 4 बच्चे हो गए अब, मतलब एक बड़ी वाली बेटी और 2 बेटे, अब एक छोटी जो पैदा हुई अभी। अब ये क्या करती है, जैसे तैसे सथी क्या हो जाती है, पहुंच जाती है अपने नए, मतलब वैसे जैसे तैसे तो नहीं, मतलब कुछ परेशानियों के बाद वो अपने उन बच्चों से मिल पाती है जहाँ पे इनको छुपाया गया था, जहाँ पे बेबी सग्स रह रही थी। अब बेबी सग्स क्या था कि जो बेबी सग्स थी वो पहले कहीं और रह रही थी, लेकिन जो बेबी सग्स को एक रहने के लिए अलग सी जगह मिल गई थी और एक घर मिल गया था, ठीक है। और वहाँ पे बेबी सग्स जो थी वहाँ पे प्रीचिस दिया करती थी, मतलब कह सकते हो चर्च में जैसे प्रीच करते हैं वैसे ही वो भी प्रीच किया करती थी, लोगों को टीचिंग्स दिया करती थी और इसका रोजी रोटी चल जाता था, मतलब पेट तो चले जाता था 3 बच्चों के साथ, जो सैथी के 3 बच्चे थे। अब सैथी भी उनसे मिल गई होती है। तो ये कुछ अच्छे दिन थे सैथी के, कह सकते हो कि कुछ चंद लम्हे थे जिनमें ये अपने चारों बच्चों के साथ रहती है, अपने सास के साथ भी रहती है। बट इसका हस्बैंड जो होता है वो पागल हो गया होता है और वो वापस घर भी नहीं आता। अब ये क्या करते हैं, जब ये खुशी के दिन काट रहे होते हैं तो जो पड़ोस के लोग होते हैं वो इनसे जलने लगते हैं, और जलने के साथ साथ इनको ऐसा लगने लगता है कि बेबी जो सग्स है, बेबी सग्स ये काफ़ी दिखा रही है, मतलब दिखावटी टाइप की है और दिखा रही है बहुत ज़्यादा, तो उनको जलन होने लगती है। बाकी जो ये होता है स्कूल टीचर अपने दो नेफ्यूज के साथ, जो स्कूल टीचर होता है वो स्लेव कैचर के साथ वापस आ जाता है सैथी के बच्चों को पकड़ने कि सैथी के जो बच्चे हैं अब बड़े हो गए हैं तो हम उन्हें भी स्लेवरी में लगा देंगे और सैथी को भी पकड़ के ले जाएंगे। स्लेवरी में लगा देंगे मतलब ये था कि इनका ये था कि जो स्लेव है हमने खरीद लिया, अब जो उनके बच्चे हैं वो भी स्लेव ही होंगे और वो हमारे अंडर में होंगे, इनका ये था। बट सैथी ये चाहती थी कि जो उसके साथ हुआ वो किसी और के साथ ना हो, ये ऐसा चाहती थी सैथी। तो फ्रेंड्स देखना बहुत ही बहुत ही डीप सी स्टोरी है। अभी देखना क्या होगा। जो पड़ोस के जो लोग थे उनको ये पता था कि कोई आ रहा है इनको, इनके बच्चों को पकड़ने, लेकिन वो जलन के मारे, कह सकते हो जलसी के कारण, वो इसे बताते नहीं है बेबी सग्स को, और सैथी को भी नहीं बताते कि तुम्हारे बच्चों को पकड़ने आ रहा है या तुम्हें पकड़ने आ रहा है वो स्कूल टीचर, फिर से वो नहीं बताते इसको। अब जब सैथी देखती है कि वो आ गए तो वो एक सौ निकालती है, आरा निकालती है मे बी, एंड अपनी जो बड़ी वाली बेटी है उसका गर्दन काट देती है और छोटी वाली बच्ची इसकी गोद में ही होती है क्योंकि वो तो छोटी छोटी अभी पैदा हुई थी। तो जो स्कूल टीचर आके देखता है कि ये क्या करा इसने, इसने तो मेरी प्रॉपर्टी जो थी मेरी उसने ये छीन ली सती ने। तो क्या होता है कि अब सती को जेल जाना पड़ता है कि उसने बेटी को मारा है अपने, तो सती जेल चली जाती है। अब डेनवर छोटी थी क्योंकि डेनवर तो दूध पीती बच्ची थी, तो डेनवर को भी जेल जाना पड़ता है क्योंकि वो तो ब्रेस्ट का मिल्क पीती थी अपनी मम्मी की, तो उसे भी जाना पड़ता है जेल। तो उस टाइम पे सती को ये नहीं समझ आ रहा होता कि यार उसने अपनी बेटी का कत्ल क्यों करा है। तो वो सोचने लगती है, फिर उसे ये लगता है कि उसने जो भी करा है वो अच्छा करा है, लेकिन जो सोसाइटी के लोग थे और ब्लैक कम्युनिटी थी जहाँ पे ये रह रही थी बेबी सक्स, वही सोचने लगती है तो ये तो पागल है, ये कैसी माँ है, इसने अपनी बेटी की मतलब अपनी बेटी का गला काट दिया, ये कैसी मोम है। उसे जज करने लगते हैं लोग। लेकिन साथी कहती है कि मैं अपनी अपनी पोजीशन पे सही थी क्योंकि मैं अपनी बेटी को ये नहीं चाहती थी कि जो मेरे साथ हुआ था वो किसी और के साथ हो। जो ये बेबी सग्स थी इसके बारे में भी बहुत ही अजीब सी कह सकते हो, मतलब इसके साथ भी बहुत ही बुरा हुआ है, टॉर्चर हुआ है, इसके साथ भी कई बार रेप किए गए थे। सॉरी बेबी सग्स नहीं, सॉरी सॉरी सॉरी, ये जो सेथी के मॉम थी, सेथी के मॉम के साथ भी कई बार रेप किया गया था। सेथी की मॉम के साथ जितनी बार भी रेप किया गया था, तो जितनी बार भी मतलब प्रेग्नेंट हुई थी सती की मॉम, तो उसने क्या कर दिया था, अबॉर्ट कर दिया था चाइल्ड लेने के लिए। क्यों कर दिया था? क्योंकि वो वाइट पीपल थे जिसने सती की मॉम के साथ रेप किया था, तो वो ये नहीं चाहते थे कि कोई ऐसा बच्चा पैदा हो। सती इसलिए पैदा हुई थी क्योंकि जो सती के पापा थे वो एक ब्लैक अफ्रीकन थे, ठीक है, सॉरी बेबी सक्स नहीं था वो, ये सती की मॉम थी। तो अब आगे आ जाते हैं। तो इसलिए ये सती ये चाहती थी कि जो उसने करा है वो सही है, वो उसे कोई जज ना करे, उसने अपने हिसाब से सही करा है कि वो अपनी बेटी को स्लेव बनते देखना नहीं चाहती थी, एज अ स्लेव एक्ट नहीं करवाना चाहती थी, क्योंकि स्लेवरी तो नाम की थी एक्चुअली। लोग अपने हवस को या कह सकते हो लस्ट को अपने पूरा करते थे स्लेवरी के दम पे, ठीक है। उसके बाद अगर देख सकते हो आप कि ये तो भाग जाता, ये जो स्कूल टीचर है ये देखता है, उसके बाद तो ये जेल चले जाते हैं, ठीक है। आफ्टर that jail से इनको छुड़ा के लाता है, ये करेक्टर है इसमें स्टैम्पेड। जैसे तैसे ये कोशिश करता है कि जो सती है उसको कम से कम सजा मिले, मौत की सजा ना मिले, वो उसे जैसे तैसे ले आता है। उसके बाद ये ना वापस आ जाती है जब सती जेल से, तो 124 ब्लू स्टोन हाउस में रहते हैं ये, ठीक है। बेबी सक्स भी रहते हैं, तो बेबी सक्स तो वैसे ज़्यादा दिन तक बेबी सक्स मौत का इंतजार करने लगती है कि कब उसे मौत आए, क्योंकि वो जब ये देखती है ना कि सती ने अपनी बेटी का कत्ल कर दिया तो उसे बर्दाश्त नहीं होता और वो थोड़ी दिनों बाद मर जाती है। तो आफ्टर that अब दो करेक्टर बचे सिर्फ इसमें, सथी और डेनवर। ये दोनों बचे घर में, दोनों अकेले रहते हैं। जो डेनवर है बहुत ही अकेला फील करती है घर में, किसी के साथ बात नहीं करती। सथी भी चिंता में पड़ी रहती है कि यार इसने क्या करा तो करा क्या, अब वो दोनों अकेले हो गए हैं, बेबी शख्स भी अकेली हो गई है। तो फिलहाल ये स्टोरी चल रही होती है दोस्तों। इनके बीच में अब एंट्री होती है घोस्ट की, बेबी घोस्ट की। Beloved आ जाती है इनके बीच में। और beloved का काम वैसे तो देखो, beloved आ जाने का मतलब ये था कि वो ना पास्ट को दिखाना चाहते थे, कि अपनी मॉम को फील करवाना चाहते थे कि उसने कितनी बड़ी गलती करी है, स्लेवरी से ना लड़ने के लड़ा भी नहीं और उल्टा अपनी ही बेटी को मार दिया। तो वो फील करवाने आती है अपनी मॉम को। और भी बहुत सारे थीम्स निकल सकते हैं beloved से, तो वो हम बाद में डिस्कस करेंगे। तो अब जो है बेबी घोस्ट आ जाता है इनके घर में, और जो डेनवर है उसको पता लग जाता है कि जो बेबी घोस्ट है वो आ चुका है, और थोड़ा बहुत समय ये जो है डेनवर उसके साथ बिताने लगती है। आफ्टर that क्या होता है कि पोल्डी इनके घर में आता है। पोल्डी को जैसे ही पता लगता है कि बेबी इनके घर में एक भूत है, बेबी घोस्ट है, तो उसे beloved को भगा देता है ये। आफ्टर that ये उनको ले जाता है कार्निवाल में। पोल्डी जैसे ही आता है उनके इसको लेके जाता है सथी और इनको इसकी बेटी यानी कि डेनवर को एक कार्निवाल में ले जाते हैं। आफ्टर that वहाँ से आने के बाद ये जब एक करेक्टर से मिलते हैं, वैसे तो उस टाइम पे पोल्डी क्या करता है, भगा देता है beloved को, यानी कि उस घर से भगा देता है उस छोटे बेबी घोस्ट को, उस भूत को भगा देता है। लेकिन वो beloved भागती नहीं है, फिर से एक नया फॉर्म लेके, उस टाइम पे तो वो घोस्ट थी, लेकिन ये अब एक ह्यूमन फॉर्म में आती है इनके घर में जब वो कार्निवाल से लौटते हैं तो। और अब देखते हैं कि एक लेडी जो है ये बाहर रो रही है, तो ये घर में उसको एंट्री देते हैं पोल्डी, सथी और डेनवर। डेनवर को पसंद नहीं होता कि पोल्डी उनके घर पे रह रहा है, तो एक बार कह भी देती है कि पोल्डी तुम कब जाओगे हमारे घर से, क्योंकि डेनवर को अकेला रहना पसंद था। तो ये फाइनली उस लेडी को एंट्री दे देते हैं। वो एंट्री लेडी से जब पूछते हैं कि तुम कौन हो, कहाँ से हो, कहाँ से आए हो, तो वो बता नहीं पाती। एक्चुअली वो beloved ही होती है, तो उसे बता नहीं पाती कि वो कौन है। तो वो उसे एंट्री देते हैं घर में, उसे बार बार प्यास लगती है, पानी देते हैं, यूरिन करने लगती है वो बार बार। तो और उससे जब पूछा जाता है तो वो कुछ बता नहीं पाती, ऐसा लगता है जैसे वो सारी चीज़ें भूल गई है, वो कहाँ से आई है, पास्ट का कुछ नहीं पता। अब धीरे धीरे क्या होता है, beloved जो पोल्डी है वो beloved के मतलब beloved तो वैसे पसंद नहीं आती वो कि कोई भी कैसे किसी के घर में आ सकता है, उसे तो ऐसा लगता है कि हमारी और मेरी और सैथी के बीच में कुछ बात चल रही थी। वैसे तो जो पोल्डी था वो प्यार करता था सती से, अब उसके घर पे आया तो अब देखो लगाव होने लगता है इसको। कभी भी इसने, अब पोल्डी जो था, पोल्डी एक ऐसा करेक्टर था जो कि वहाँ पे स्वीट होम में ये भी एक स्लेव था, सती भी एक स्लेव थी, लेकिन ये भाग गए थे उस टाइम पे। तो पोल्डी के साथ भागने के साथ ही पोल्डी के साथ भी बहुत ही बुरा हुआ था, as a slave, as a male होने के बावजूद उसके साथ बहुत बुरा हुआ। उसके साथ भी रेप किया गया, जहाँ पे वो उसके जेल में बंद किया गया था, वहाँ पे गार्ड ने इसके साथ रेप किया था। तो ये भूल ही गया था कि यार इसमें मैनहुड बचा हुआ भी है, तो ये भूल गया था। तो अब ये सती के घर पे आता है, अपने पास्ट की चीज़ों को रिवील करता है, सती भी पास्ट की कहानियाँ सुनाती है इसे, तो ये सब चलता रहता है। और beloved भी के घर में रहती है। तो एक दिन क्या होता है कि पोल्डी और beloved एक दूसरे के साथ सेक्सुअल इंटरकोर्स कर बैठते हैं। तो पोल्डी को फिर अपनी मैनहुड पे क्वेश्चन उठाना पड़ता है कि ये इसने क्या कर दिया, अब इसे बताना चाहिए या नहीं सती को, तो ये बता भी नहीं पाता कुछ। और जब सती एक दिन बताती है उसने कि कैसे उसने अपने बच्चे को मारा, एंड आफ्टर that society के लोग इसे जज करने लगते, तो पोल्डी कहता है कि तुमने ये गलत करा था, सती कहती है नहीं। तो पोल्डी को जब ऐसे लगता है कि एक माँ अपने बच्चे को मार सकती है तो क्या क्या हो सकता है, तो ये घर को छोड़ के चला जाता है उस दिन, मतलब घर को छोड़ के चला जाता है। फिर क्या होता है कि beloved और सती एक दूसरे से काफ़ी अटैच हो गए होते हैं। धीरे धीरे इनका जो अटैचमेंट है बहुत ही ज़्यादा बढ़ता जाता है। सती इनके बिना, जो beloved के बिना रह नहीं पाती। डेनवर भी खुल जाती है beloved के साथ, और डेनवर को पता लग जाता है कि जो ये beloved है कोई और नहीं, उसकी ही जो बड़ी बहन थी वही भूत के फॉर्म में आई है, वही एक फ्लैश, एक मांस, अब तो मांस युक्त शरीर है उसका, मतलब फ्लैशी शरीर है, उस फॉर्म में आई है। और beloved उसे कहती है कि ये सती को मत बताना उसके बारे में, और सती से वो एक्चुअली बहुत ही ज़्यादा प्यार करती है इसलिए वो आई है, बट डेनवर को तो पता होता है। अब धीरे धीरे जो उनका अटैचमेंट है बहुत ही ज़्यादा बढ़ता जाता है। सती को एक जॉब मिली होती है अपना परिवार चलाने के लिए, वो भी छोड़ देती है ये इसलिए क्योंकि वो ज़्यादा टाइम स्पेंड करने लगती है beloved के साथ। तो पहले तो डेनवर को अकेला रहना पसंद था, लेकिन जब ये आई beloved तो एक दूसरे के साथ ही खुल जाते हैं, सती भी खुल जाती है, पोल्डी भी खुल जाता है, ठीक है। लेकिन अब डेनवर को लगता है कि नहीं, अब गलत हो रहा है, क्योंकि दिन के दिन जो beloved का साइज जो है बढ़ता जा रहा था, क्योंकि beloved जो थी वो एक्चुअली उसकी अपनी ही मॉम से, सती से बदला ले रही थी कि क्यों मारा उसने मेरे को। यहाँ तक कि एक दो बार उसने सती का गला दबाने की भी कोशिश करी थी। डे बाय डे वो उसका ब्लड पी पी के, वैसे तो ब्लड नहीं पिया था, एक कह सकते हैं एक मेटामॉर्फिक मतलब कह सकते हो मेटामॉर्फिकली हमने यूज़ करा है इसको, ठीक है। और उसका डे बाय डे साइज बढ़ता जा रहा था beloved का, और beloved धीरे धीरे उसकी बॉडी में समाती जा रही थी, समाती जा रही थी, ठीक है। और डेनवर को ये पता लग गया कि अब जो है beloved वो गलत कर रही है अपनी मॉम के साथ, तो वो अपनी मॉम को बचाने के चक्कर में, अब तो इनके घर में खाना भी नहीं था, डेनवर सूख चुकी थी बिल्कुल खाने के बिना, तो ये सोचती है कि अब सैथी की तो जॉब छूटी, अब मेरे को ही जॉब करनी पड़ेगी। तो वो बॉडविन्स के पास जाती है जॉब के लिए। तो वैसे तो ये पहले स्टैम्पेड के पास जाती है, फिर बॉडविन के पास। तो बॉडविन कहता है कि मेरे पास काम है, और वो कहता है कि मैं तुम्हें एक स्कूल टीचर बना दूंगा, ठीक है। और फिर ये जो है डेनवर उसे बता देती है उसके बारे में, beloved के बारे में कि ये घोस्ट है, और ये बात पूरी कॉलोनी में फैल जाती है आग की तरह। फिर सारे लोग भूत भगाने आते हैं इनके घरों में, और फाइनली beloved गायब हो जाती है इनके घरों से, मतलब इनके घर से गायब हो जाती है वो beloved. अब जो सैथी है उसको ये लगता है कि जो ये है बॉडविन एक स्कूल टीचर है और वो उसको लेने आया है, मतलब वो उसको सैथी को, सॉरी डेनवर को लेने आया है एज अ स्लेव। तो उसे मारने, अटैक करने जाती है बॉडविन के ऊपर, लेकिन फिर जो भी अदर लोग हैं वो उसे रोकते हैं सती को और कहते हैं, मतलब रोक देते हैं। फिर उसके बाद जो है अब जो है डेनवर एक अपनी आइसोलेशन से बाहर आ चुकी है, एक होनहार लड़की बन चुकी है, एक स्कूल टीचर बन चुकी है। इसे जो बॉडविन कहता है कि मैं तुम्हें कॉलेज में भी एंट्री दिलवा दूंगा। तो और जो beloved थी वो घर से फाइनली निकल चुकी होती है। अब जो सैथी बची, सैथी चिंता में डूबी हुई है कि beloved फाइनली चली गई उनके घर से, जो उसको काफ़ी अटैचमेंट था उससे, तो अब तो वो चली गई। पोल्डी भी वापस आ जाता है और पोल्डी कहता है कि मैं तुम्हारे लिए एज अ केयर टेकर काम करूँगा, और तुमने जो किया था अपने बच्चे को बचाने के लिए वो सही था। अब उसे पोल्डी को ऐसा लगता है। और डेनवर, पोल्डी, सैथी, एक्चुअली जो ये करेक्टर्स थे वो अपने गम में डूबे हुए थे, अपने पास्ट के चक्कर में। उनको beloved कह सकते हो कि एक beloved ने क्या करा, उनको निकालने की कोशिश करी, डेनवर को आइसोलेशन से निकालने की कोशिश करी, सैथी को ये बताने की कोशिश करी कि जो तुमने करा था वो गलत था, अपनी बेटी को ही मारने की कोशिश करी। पोल्डी को इस क्वेश्चन से बाहर निकालने की कोशिश करी कि जो तुम्हारे अंदर मैनहुड है वो अभी भी बचा हुआ है, तुम अपनी मैनहुड पे क्वेश्चन ना करो। तो ये सारी चीज़ें थी। फाइनली स्टोरी यहाँ पे ख़त्म हो जाती है। beloved उनके घर से भगा दिया जाता है, जो सोसाइटी के लोग भूत भगाने आते हैं वो भगा देते हैं beloved को घर से। फाइनली स्टोरी यहाँ पे ख़त्म हो जाती है। पोल्डी और सैथी तो वैसे ना खुशी होती है at the end of story भी, क्योंकि beloved चली गई होती है। Poldy as a caretaker use कर, केयर टेकर की तरह काम करने के लिए कहता है, मतलब वो करता है कि मैं तुम्हारी केयर टेकर की तरह देखभाल करूँगा।
डेनवर सारा घर चलाने लगती है। तो फाइनली स्टोरी यहाँ पे एंड हो जाती है। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करना, क्योंकि जो समरी है इस चैप्टर की अगर डिलीवर कोई करना चाहता है तो बहुत ही मेहनत लगेगी, क्योंकि जो है स्टोरी है फ्रेगमेंट्स में बटी हुई है, उनको जोड़ना, आफ्टर that video banana and upload करना, that is a quite big task I think. तो अगर मेरी मेहनत अगर आप लोगों को अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कर देना इस वीडियो को, एंड वीडियो को सब्सक्राइब, चैनल को सब्सक्राइब करके अपने फ्रेंड्स के बीच में ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कर देना ताकि सभी की हेल्प हो पाए। अगर मैं आप लोगों की हेल्प कर रहा हूँ तो डेफिनेटली आप लोगों की भी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है to help other your friends, friend circle के बीच में आप शेयर करते हो तो डेफिनेटली आपका मैं आभारी रहूँगा। I will be grateful to you for your kind support. अगर आपने ये वीडियो अच्छे से देखा है from starting to the end, then definitely आपको कुछ मिला होगा इस वीडियो से। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए अगर आपने फिर से मैं बता दूँ, अगर आपने इस चैनल को लाइक सब्सक्राइब नहीं करा तो सब्सक्राइब कर दो, और some of the other videos जो है मेरी उनको देखने के लिए आप क्या कर सकते हो, ये जो अदर नॉवेल्स हैं मेरी, एक तो मैंने रेप ऑफ लॉक की डाली थी समरी, वो भी आप देख सकते हो यहाँ पे। तो लिंक, जितनी भी लिंक्स यहाँ पे शो हो रही है उनको आप क्लिक करके देख सकते हो वीडियो, और एक पैराडाइज लॉस्ट की ये भी देख लेना आप। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, thank you, जय हिंद, जय भारत।